जैवसी की दोस्तों, आज की सुरिगे मन्ना का भाख हमने लिया है, इर्मिया की पुस्तक उसका पांचवा अध्याय और उसका बाइस्वा वचन वचन कहता है क्या तुम मेरा बह्य नहीं मानते यहवा की मानी है क्या तुम मेरी उपस्ति में थरत दनाते नहीं क्योंकि मैंने भालू को समुद्र की सीमा एक अंत आधिश छहराया है कि समुद्र उसे पार न कर सके ये दिपी लहरें उनसे टकराएं फिर भी वे प्रबल नहीं हो सकती ये दिपी वे गर्चें फिर भी उसे पार नहीं कर सकती धन्यवाद विदा परमेशर तेरा अद्भुत वचन निराला है सुख देता है और हमें बताता है कि तेरे भाय में ही सुख और शान्ती है दोस्तों इस वचन में हम क्या देखते हैं इस वचन में हम देखते हैं परमेशर के प्रेम को ये पुरी स्रिष्टी परमेशर ने अपने वचन के द्वारा बनाई है और ये वचन बताता है कि पुनी स्रिष्टी वचन के द्वारा ही चलती है परमेश्र के आदेश के अनुसार चलती है जो परमेश्र ने कहा है वो स्रिष्टी करती है उसके ना इधर ना उधर सुरज अपनी गती के अनुसार चलता है सूरज अपने समय के अनुसार निकलता है चांद अपनी गती के अनुसार चलता है प्रित्वी अपनी गती के अनुसार चलती है और समुद्र यहां बताया गया है कि समुद्र की लहरे उस तट के बालू को सिर्फ छू सकती है उन्हें आदेश है कि उसको पार ना करे कितनी चट्टाने समुद्र के अंदर होंगी कितने पत्थर समुद्र के अंदर होंगे लेकि उन सब को बहा कर उन सब के ऊपर जब समुद्र निकलता है तो परवा नहीं करता है लेकिन समुद्र को चेतावनी मिली है पहले का पहले का साथ कहता है यहुआ का भय मानना बुद्धी का आरंब है अगर हम परमिश्र का भय मानेंगे तो हमारी बुद्धी का आरंब होगा हम जान पहेंगे कि परमिश्र क्या है इसलिए निती वचन का दूसरे का पहला कहता है कि हे मेरे प्रभू हे मेरे पुत्र कि तो तू यहुवा के बहे को पहचान सकेगा ध्यान से सुनिए पहचान सकेगा हम यहुवा के बहे को पहचान सके इसलिए परमेशन चाहता है कि हम उन वचनों को अपने अंदर ग्रहन करें हम यहुवा की योजनाओं को जान सके इसलिए परमेश्र चाहता है कि हम उसके वचनों को ग्रहन करें हम यहुआ के प्यार को जान सकें इसलिए यहुआ चाहता है कि हम परमेश्र के वचन को ग्रहन करें और सिर्फ ग्रहन ही ना करें उसे अपना मूल बना ले उसे अपना आधार बना ले क्योंकि परमेश्र का वचन ही है जो हमें जीवन देता है परमेश्र का वचन ही है जो हमें सुख देता है परमेश्र का वचन ही है जो हमें सुरक्षा देकर आनदकानदकाल के जीवन तक पहुंचाता है परमेश्र का वचन ही है जिसने हमें इशुफ़सी से मिलवाया है इसलिए दोस्तों उसके बचन के अनुसार उसके भे के अनुसार यदि हम चलेंगे तो परमेशर काशीश पाएंगे बचन सहीता 119 का दू कहता है क्या ही धन है वे जो उसकी चेतावनियों को मानते है और उसको संपूर हिदर से खोशते है मेरे भाई मेरे दोस्त मेरी बहन जिस जिन आप उसकी चेतावनियों को समझ जाएंगे जिस जिन आप उसकी अनुखरे को समझ जाएंगे जिस जिन आप उसकी योशना को समझ जाएंगे आप उसको संपूर हिदर से खोशेंगे फिर आपको कोई नहीं चाहिए होगा फिर आप कुछ नहीं चाहेंगे, आपके शरीड की अभिलाशा शुनने हो जाएगी, आपके शरीड की इच्छा शुनने हो जाएगी उसका कोई अस्तित्व नहीं रहेगा, आपके लिए आपके लिए सिर्फ अस्तित्व होगा, आपके लिए आपका धे होगा, आपके लिए आपका लक्ष होगा, आपके लिए आपकी मन्जिल होगी, परमेश्वर को ठूनना, और परमेश्वर को पाना, और उसके साथ रहना, और उसके साथ संगती करना, उसके करीब जाना, और जाना, और जाना, तकि हम उस परमेश्वर के बने रहें बने रहे, इसलिए इस चेतावनी को परमिश्र ने बड़ी ही, बड़ी अच्छी तरीके से हमें बताया है यहना में, यहना में उसने बताया है, बहुत ही अच्छी तरीके से, उसने क्या कहा है, कि यहना पंदरा का साथ कहता है, यदी तुम मुझ में बने रहो, और मेरे वच वचन की शुरुआत किस शब्स से हुई है यदी वो चेतावनी है परमिश्र के चेतावनियों को याद रखिए मेरे भाई अगर आप उसके वचनों में बने रहेंगे तो वो आप में बना रहेगा अगर आप दिल खोलेंगे वो अंदर आएगा बैठेगा आपके संग भूज जाएगा उस पर जो उसके वचन हमें बने रहेंगे तो आप मांगेंगे पिता की दर्शन पिताकी सूरत पिताकी मुरत पिताकी उपस्तिति ऊस Secondly पर में हराप देगा इसलिए इसलिए मती这么一直 Ke community को देखेंगे आगर मन शिद्ध होगा, मन कब शिद्ध होगा, जब हम उसकी चेतावनियों के अनुसार चलेंगे जब परमेशर का भे हमारे अनुसार रहेगा, जब हम परमेशर के भे के अनुसार अपने जीवन को बिताएंगे जो हम परमेशर के नियम के अनुसार अपने जीवन को बिताएंगे जो हम ऐसा कोई काम नहीं करेंगे जो परमेशर की निगा में गलत है जो हम सिर्फ और सिर्फ परमेशर की ही उपस्थिती को महसूस करना चाहेंगे और हम सिर्फ परमेश्र को ही अपने जीवन में उचा इस्तान और पहला इस्तान देंगे उस समय जब हम कुछ भी मांगेंगे, कुछ भी चाहेंगे परमेश्र का आशीश, परमेश्र का अभीशेक, परमेश्र का सामर्थ हमारे जीवन में उतरेगा और अद्वत तरीके से हमारी पूर्ती करेगा हमारे अधूरे पन को पूर्ण करने वाला कौन है इश्यू मसी हम अधूरे थे हमारा कोई दर्जा नहीं था हमारा कोई अस्थत्व नहीं था लेकिन हम को पूर्ण करने वाला कौन है इश्यू मसी उसके कुर्वानी ने हमें पूर्ण कर दिया उसके प्यार ने हमें पूर्ण कर दिया हम पूर्ण हो गए कब जब हमने इश्यू को पाया जब उसके वच्चन को पाया जब परमेशर के भै को पाकर हम अपने जीवन को बिताते हैं आईए दोस्तों आज की सुभा अदुबत है हम परमेशर के भैक में ही अपने जीवन को गुजा रहे हैं वो भै जो हमको डराता नहीं है वो भै जो हमें प्यार सिखाता है वो भै जो हमारे जीवने प्यार उद्रत करता है वो भै जो हमें जो हमें दूसरों के लिए जीना सिखाता है वो भे जो हमें बताता है कि हम यहां पर मुसाफिर है और हमारा घर स्वरक में है जिसे ईशुमसी बना रहा है और वो हमें लेके जाएगा वो भे हमें बताता है कि साहत के साथ हम सिंगहासन के सामने खड़े रहें क्योंकि उच्छी समय पर परमेश्वर हमें उठाएगा और अपने योग्य बनाकर हमें लेके जाएगा आईए हम प्रात्रा करते हैं पिता परमेश्वर तेरे पविद्र सामर्थी नाम में अद्बु शिफा है तेरे नाम में अद्बु शिफा है, तेरे भाई में सुक है, तेरे भाई में आनंद है, तेरे भाई में प्रेम है, तेरे भाई में पविद्र आत्मा के नो के नो फल है इश्यू मसिया के पवद सौधी नाम से मांगते सुनने वाले हर भाई बैन के लिए आशिर सुक और चंगाई मांगते दाने वाद देते प्रात्रा अपने सुनियर को बूल कि एमेन